एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। सर नाइट्रोजन पेंटाहेलाइड क्यों नहीं बनाता? Why nitrogen does not form pentahalide? जैसे एन सी एल फाइव क्यों नहीं बना रहा ये, जबकि पी सी एल ये नहीं बनता लेकिन पी सी एल फाइव बन जाता है। P C L five, P B R five, P I five भी नहीं बनता, पी आई फाइव भी नहीं बनता, उसका भी रीज़न होता है। एन सी एल फाइव क्यों नहीं बना? तो ये पहला क्वेश्चन है एन सी ई आर टी का। तो नाइट्रोजन अगर हम देखें तो साइज छोटा है इसका, प्लस फाइव स्टेट शो करता है, लेकिन साइज इसका छोटा है, साइज स्मॉल, साइज स्मॉल पहला। दूसरा, दूसरा रीज़न इसका does not have vacant d orbitals, does not have vacant d orbitals, ये पहले भी डिस्कस हो चुका है, वेकेंट डी ऑर्बिटल्स नहीं है इसके पास। जैसे अगर बात करें फॉस्फोरस की, फॉस्फोरस होता है neon three S two three P five, three S two three P three, three S two three P three, तो अब इसमें थ्री एस आया, थ्री पी आया, three S two three P three. अब हम क्या कर सकते हैं इसके अंदर, इसमें अब हम क्या करते हैं यहाँ पे जो अभी ये अगर तीन ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं तो पी सी एल थ्री बनेगा, एक सी एल यहाँ आ जाएगा बॉन्ड बना लेगा, एक सी एल यहाँ, एक सी एल यहाँ, तो पी सी एल थ्री बन जाएगा। अगर हमें पी सी एल में बनाना है तो उसके लिए हमें खाली जगह चाहिए, खाली जगह जैसे वेकेंट डी ऑर्बिटल्स, ये आ गए वेकेंट डी ऑर्बिटल्स के पास। तो ये इलेक्ट्रॉन हटाया हमने यहाँ से, ये एक इलेक्ट्रॉन हट जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन आ जाएगा कहाँ पे, ये इलेक्ट्रॉन आ गया यहाँ पे, ये आ गया यहाँ से हटके, तो अभी एक सील यहाँ आ जाएगा, एक सील यहाँ आ जाएगा, दो एक्स्ट्रा सील आ गए तो पी सी एल फाइव बन जाएगा। So it can form P C L five. लेकिन नाइट्रोजन के पास ये थ्री डी होंगे ही नहीं, क्योंकि इसका उस नाइट्रोजन के लास्ट में क्या आता है, टू पी, टू पी आता है, टू डी पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये नहीं बनाएगा। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए ये एक क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। ऐसे ही हम क्या बोल सकते हैं कि एस एफ सिक्स बनता है, ओ एफ सिक्स नहीं बनता, this is not formed and this is formed, तो ये इसका सेम क्वेश्चन बन सकता है। ऐसे ही हम बोल सकते हैं सी एल एफ थ्री बनता है क्योंकि सी एल के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं, साइज बड़ा है, एफ सी एल थ्री नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा, ये बन जाएगा। इधर भी सल्फर का, सल्फर का साइज क्या है, बड़ा है और उसके बाद वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं। इधर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का साइज छोटा है, इसका वेकेंट डी ऑर्बिटल्स नहीं है। सबका आंसर इसी तरीके से चलेगा। फिर और भी क्वेश्चन बन सकते हैं इसके, जैसे अगर मैं बोल दूं कि आई थ्री नेगेटिव बनता है लेकिन एफ थ्री नेगेटिव नहीं बनता, this is formed but I F three negative is not. तो इसमें भी क्या है, आई माइनस जो है इसके लोन पेयर इस आई के वेकेंट डी ऑर्बिटल्स में चले जाएंगे ऐसे, तो ये आई थ्री नेगेटिव बन जाएगा, लेकिन एफ के पास तो कोई वेकेंट डी ऑर्बिटल्स होते नहीं है, तो इसलिए नहीं बनेगा। तो ये एक ही क्वेश्चन है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तीन चार मैंने डिस्कस कर दिए हैं यहाँ पे। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जैसे NO2 जो है, second question, why NO2 dimerizes, NO2 dimerizes, ये डाइमर क्यों बनाता है? NO2 dimerizes why, reason देखो NO2 जो है this is an odd electron compound, ये ऑड इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है, इस तरह से स्ट्रक्चर बनता है इसका। This is NO2 and it is having one odd electron, clear, it is having one odd electron. तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज जो होते हैं जनरली वो क्या करते हैं, डायमर बना लेते हैं। जैसे दूसरा NO2 आएगा इसके पास, दूसरा NO2 आया इसके पास और क्या बना देगा इस तरीके से, इसके पास भी ऑड इलेक्ट्रॉन होगा, ये दोनों क्या कर लेंगे, बॉन्डिंग करेंगे और बॉन्ड बन जाएगा इनके बीच में और ये डायमंड बना देंगे इस तरीके से। तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज जो होते हैं वो डायमंड बना देते हैं। बस किसी की टेंडेंसी ज़्यादा होती है डायमंड बनाने की, किसी की कम होती है, वो डिपेंड करते हैं ऑड इलेक्ट्रॉन कितना अवेलेबल है, कितना वो अवेलेबल है, कितने एटम्स के बीच में वो डी, अगर ज़्यादा एटम्स के बीच में डीलोकलाइज्ड होगा तो ऑड इलेक्ट्रॉन, अ, जो है वो डायमर नहीं बना पाएगा, तो इस केस में बन जाएगा डाइ-, डायमर, क्लियर, इस केस में डायमर बन जाएगा, ऑड इलेक्ट्रॉन जो है दोनों कंबाइन करके बॉन्ड बना लेंगे इस तरीके से, सही ना। तो ये इंपॉर्टेंट था क्वेश्चन, ये कर सकते हैं ऐसे। एंड, अ, जो भी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, NO हो गया, ClO2 हो गया, हालाँकि उनकी डायमंड बनाने की टेंडेंसी कम होती है, NO2 की डायमंड बनाने की टेंडेंसी ज़्यादा है। क्यों कम होती है वो इंपॉर्टेंट रीजंस है, बोर्ड लेवल पर नहीं पूछते हैं इस चीज़ को, तो इसलिए ध्यान रखना कि why this NO2 dimerizes, because it is an odd electron species, odd electron species. तो ये जनरली क्या बनाते हैं, डायमंड बना लेते हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज क्या बना लेंगे, डायमंड बना लेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है PCl3 fumes in moisture, fumes in moist air. ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन आएँगे तो हमेशा रिएक्शन के थ्रू शो करना है, क्यों फ्यूम करता है मॉइस्ट एयर के अंदर, why PCl3 fumes in moist air, moist air में क्यों फ्यूम कर जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन कभी भी आते हैं तो उसमें होता है formation of HCl, HCl gas बनती है इसलिए फ्यूम करते हैं मॉइस्चर में। PCl3 plus H2O क्या दे देगा ये, H3PO3 plus HCl, H3PO3 plus HCl, तो इसलिए फ्यूम कर जाएगा मॉइस्चर में, clear, that's why fumes in moisture, that's why it's fumes. और भी बहुत सारे क्वेश्चन है, एस ब्लॉक के क्वेश्चन देख सकते हैं, पी ब्लॉक के क्वेश्चन देखते हैं, BeCl2 fumes in moisture, MgCl2 fumes in moisture, AlCl3 fumes in moisture, सबका आंसर क्या होगा, formation of HCl। Hydrolyse होंगे जब ये तो क्या करेंगे, हाइड्रोलाइज होने के बाद फ्यूम कर जाएँगे मॉइस्चर में, क्लियर, हाइड्रोलाइज होने के बाद क्या कर जाएँगे, फ्यूम कर जाएँगे मॉइस्चर में, तो इस तरह से आंसर आ जाएँगे इनके। नेक्स्ट आ जाएगा, जैसे, हम्म, कोई भी क्वेश्चन आता है why this fumes in moisture, fumes in moisture, तो इस टाइप का क्वेश्चन कोई भी आएगा तो सबका आंसर क्या होगा, due to formation of this HCl gas. तो ये इस तर-, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जैसे क्वेश्चन ये क्वेश्चन मैंने वैसे तो डिस्कस कर लिए, फिर भी देख लेंगे एक बार। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हम कर रहे हैं अभी। क्या है कि जैसे पेंटाहेलाइट ज़्यादा कोवेलेंट के होंगे, ट्राईहेलाइट्स कम कोवेलेंट होंगे। जैसे example P C L five, question है pentahalides are more covalent than than trihalides, P C L five is more covalent than P C L three. ये ज़्यादा कोवेलेंट, दोनों ही कोवेलेंट है वैसे तो, क्योंकि इंटर इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस नहीं है, but this is more covalent, this is more covalent. Reason क्या आएगा इसका, क्योंकि इसमें पी की स्टेट क्या है, प्लस फाइव है, पी की स्टेट प्लस फाइव है, पाँच इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करना ईजी हुआ कि शेयर करना बहुत ईजी है। क्या करेंगे, शेयर करना ईजी होगा, शेयर करना ईजी होगा, पाँच इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करने में बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी ट्रांसफर करने के लिए, इसलिए it is easier to share five electron rather than to transfer five electrons. तो इसलिए, और दूसरा रीज़न एक और भी है कि इसमें पी प्लस फाइव है और सी एल माइनस है, P plus five C L minus, इसमें क्या है दूसरे में पी सी एल थ्री के अंदर पी प्लस थ्री है और सी एल माइनस है, पी प्लस फाइव का साइज छोटा, साइज छोटा तो पोलराइजिंग पावर ज़्यादा, कोवेलेंट करेक्टर ज़्यादा, smaller cation, smaller cation greater polarizing power, greater polarizing power, hence more covalent character, hence more covalent character. तो ये भी रीज़न है, दोनों आंसर दे सकते हैं इसमें। It is easier to share five electrons rather than to lose five electrons. तो एक वो आंसर और एक ये भी, smaller cation greater polarizing power hence more covalent character. तो इसलिए कोवेलेंट करेक्टर क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो एक ये क्वेश्चन नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं इसके। जैसे एक क्वेश्चन ये एनसीईआरटी का है कि पेंटाहेलाइट ज़्यादा कोवेलेंट है देन ट्राईहेलाइट्स, एक तो ये बन जाएगा। दो रीज़न दे दिए मैंने, एक तो फजान्स रूल के थ्रू दे दिया और दूसरा दे दिया मैंने, एक लाइन लिख सकते हैं कि it is easier to share five electrons rather than to lose five electron. जैसे ये पूछ सकते हैं question S N C L four S N C L two which is more covalent. S N C L two को तो हम आयनिक भी बोलते हैं थोड़ा बहुत, S N C L four is more covalent, P B C L four P B C L two, P B C L four is more covalent. तो ये पी बी सी एल टू को तो आयनिक भी बोलते हैं, सही ना। तो ये दोनों क्या है, बोथ दीज आर कोवेलेंट. तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे बन सकते हैं। ये क्या है, कोवेलेंट है, तो ये क्वेश्चन आ जाएँगे, ऐसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं इनमें। तो ज़्यादा हायर स्टेट में हमेशा कोवेलेंसी होगी, हायर स्टेट में क्या होगी, कोवेलेंसी। तो इस तरह का क्वेश्चन आ गया। नेक्स्ट नोट करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन आता है B I H three, B I H three, Is strongest reducing agent in group 15 hydrides, strongest reducing agent in group 15 hydrides, group 15 hydride, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है। तो बहुत सिंपल सा आंसर, क्या आंसर आएगा इसका? फिफ्थ क्वेश्चन है कि N H three P H three A S H three S B H three B I H three. तो नीचे जाएँगे तो क्या होगा, नीचे जाएँगे तो E H bond strength, E H bond strength ये क्या करेगी, डिक्रीज करेगी, साइज बढ़ रहा है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगी, E H bond strength decrease करेगी तो थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज करेगी, थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज करेगी, और थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज करेगी तो tendency to lose hydrogen increase करेगा, tendency to lose hydrogen, tendency to lose hydrogen will increase, so reducing character increases, so reducing character increases, इसलिए रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ गया, इसलिए P I S three is most reducing. तो ये मोस्ट रिड्यूसिंग हुआ, ये पहले ही बताया हुआ है। डाउन द क्या हुआ, E H bond strength decrease करेगी, थर्मल स्टेबिलिटी इसलिए डिक्रीज कर जाएगी, और थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज करेगी तो tendency to lose hydrogen, tendency to lose hydrogen will increase, so reducing character increases. Therefore B I S three is most reducing in group 15 hydride. Group 16 में ऐसे ही कौन सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग होगा, तो उसमें भी हम देख सकते हैं कि एच टू पी ओ नीचे आने पर एच टू पी है वो ज़्यादा रिड्यूसिंग होगा, और ऐसे ग्रुप 17 में एच आई ज़्यादा रिड्यूसिंग होगा। इस तरह से हम चेक कर सकते हैं tendency by tendency to lose hydrogen. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट अब आ गया क्वेश्चन जैसे sixth question, P H four plus के अंदर ज़्यादा बॉन्ड एंगल क्यों है पी एच थ्री से? पी एच फोर प्लस के अंदर, पी एच फोर प्लस में ज़्यादा बॉन्ड एंगल है देन पी एच थ्री, ये किसमें है बॉन्ड एंगल। तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। P H four plus, P H four plus में चारों को चारों बॉन्ड पेयर्स हैं, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, तो क्या होगा, एंगल आ जाएगा कितना, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का, hundred nine degree twenty eight minutes का एंगल आ जाएगा, hundred nine degree twenty eight minutes. लेकिन अगर मैं पी एच थ्री की बात करूँ तो इस पर लोन पेयर आ जाएगा, लोन पेयर आ जाएगा तो ये दोनों इस साइड से रिपेल करेगा, इस साइड से रिपेल करेगा, लोन पेयर तो रिपेल करेगा इन बॉन्ड्स को रिपेल करेगा, और एंगल आ जाता है 94 डिग्री के आसपास। रीजन कुछ का और भी है लेकिन अभी ये ध्यान रखना है, 94 डिग्री के आसपास एंगल आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 94 डिग्री का एंगल आ जाएगा इसमें, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट से। तो इस लोन पेयर जो है दोनों साइड से रिपेल करेगा तो एंगल इतना आ जाएगा, सही। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक ये बन गया तो फिर इसी में और बन सकते हैं। जैसे अगर बात करें एन एच फोर प्लस और एन एच थ्री में किसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा, एन एच फोर प्लस का। सेम क्वेश्चन है, H three O plus, H three O में किस, एच टू ओ में किसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा, दोनों की हाइब्रिडेशन एस पी थ्री है, इसमें दो लोन पेयर है, it has two lone pair, दो लोन पेयर है तो रिपल्शन ज़्यादा, इसमें एक, एक लोन पेयर है तो रिपल्शन कम, इसलिए बॉन्ड एंगल ज़्यादा। लोन पेयर दोनों साइड से रिपेल करता है, सही ना। एच टू ओ में दोनों साइड से जो लोन पेयर है वो इन ओ एच बॉन्ड्स को रिपेल करेगा, इधर से भी रिपेल करेगा, इधर से भी रिपेल करेगा, बहुत ज़्यादा रिपल्शन होगी, एंगल इसमें 104.5 डिग्री का हो जाएगा, सही ना, 104.5 डिग्री का एंगल हो जाएगा। तो ये इसके अंदर ध्यान रखना है। नेक्स्ट नोट करेंगे आगे, नेक्स्ट और क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं ग्रुप 15 से रिलेटेड। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 6 हो गया, सेवन्थ क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन, जैसे आप क्वेश्चन सुनेंगे ध्यान से। सेवन्थ क्वेश्चन जैसे मतलब फॉस्फोरस रोड मैप है, ये इसे बोलते हैं रोड, जो मैं क्वेश्चन रीड करूँगा इसे रोड मैप्स कहते हैं। इन क्वेश्चंस को पहले एक रूट बनाते हैं इसका कि ये रूट है, इसके हमने फॉलो करना है। मैं क्वेश्चन बोल रहा हूँ, आप रोड, रोड मैप खुद बना सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे बना के दिखाऊंगा लाइन पढ़ के। On reaction with C L two, सुनेंगे खुद बनाना ट्राई करेंगे। On reaction with C L two phosphorus forms two halides. Phosphorus C L two से रिएक्ट करके दो हेलाइड्स बना रहा है, clear. It is forming two halides, halide A halide B, इस तरह से ये रोड मैप बन गया। Halide A is yellowish white powder, ये क्या है, yellow powder, yellow white powder, yellow white powder है ये, सही है, yellow white powder. And, uh, while halide B is a colourless oily liquid, B is colourless oily liquid है, सही ना, colourless oily liquid. Identify A and B and write the formulas of their hydrolysis and write the formulas of their hydrolysed products. Identify A and B, A और बी हमें निकालना है और इनका अगर हाइड्रोलिसिस होगा तो क्या प्रोडक्ट्स मिलेंगे। तो यहाँ पे अब सोचना एक बार तो को दिमाग में आएगा कि क्या कहते हैं क्वेश्चन होना टफ है। रीज़न कि क्या कहते हैं, अब ये हमें पता है सबको फास्फोरस की दो हैलाइड्स बनती है, पी सी एल थ्री और पी सी एल फाइव, लेकिन कौन सा इसमें से येलोइश वाइट पाउडर है, कौन सा कलरलेस ऑयली लिक्विड है, ये सोचना। ये मैंने पढ़ाते लेक्चर जब दिया था अपना तो उसमें मैंने ये टर्म्स यूज़ की थी कि किसको हम येलोइश वाइट, वाइट पाउडर कहते हैं। ग्रुप 15 में हम चेक कर सकते हैं इस चीज़ को, सही ना। लेकिन अब यहाँ पे एक हिंट मैं देता हूँ, ए जो है वो पी सी एल फाइव होगा, ए पी सी एल फाइव होगा और बी जो है पी सी एल थ्री होगा, बी होगा पी सी एल थ्री। रिएक्शन करने पर देगा, जैसे इसमें मैं थ्री सी एल टू डाल दूँगा, इसमें डाल दूंगा फाइव सी एल टू, तो पी सी एल फाइव बनेगा, लिमिटेड अमाउंट में डालेंगे तो पी सी एल थ्री बनेगा, बैलेंस कर सकते हैं उस रिएक्शन को हम। अब ए पी सी एल फाइव, एक हिंट और मिल सकता है कि क्यों बोला मैंने इसको, ये पाउडर है यानी सॉलिड फॉर्म में, ये पाउडर सॉलिड फॉर्म में है और ये लिक्विड है, लिक्विड है ये, सही ना। तो किसमें फोर्सेस स्ट्रॉन्ग ज़्यादा होंगे, पी सी एल फाइव में कि पी सी एल थ्री में? नेचुरल सी बात है पी सी एल फाइव का मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा है तो थोड़े वैन डर वाल्स फोर्सेस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, इसलिए ये येलोइश वाइट पाउडर की फॉर्म में होगा और पी सी एल थ्री के फॉर्म में होगा लिक्विड के फॉर्म में। तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं, जिसका मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा जिसका मॉलिक्यूलर मास, क्योंकि इसका मॉलिक्यूलर मास सेवेंटी वन ज़्यादा हो जाएगा, दो सी एल ज़्यादा है इसमें, तो इसलिए ये सॉलिड के फॉर्म में होगा थोड़ा, और कलरलेस ये दूसरा जो बी है वो पी सी एल थ्री है, मॉलिक्यूलर मास कम है तो वैन डर फोर्सेज वीक होंगे, ये लिक्विड के फॉर्म में होगा इसलिए। तो इसमें हाइड्रोलाइज प्रोडक्ट्स मैंने बता रखे हैं इसके। इसमें अगर हम एच टू डालते हैं, एच टू डालते हैं तो H three P O four, P की स्टेट सेम रहती है, H three P O four plus H C L मिल जाएगा। और अगर हम इसमें डालते हैं, ये पूरा डिटेल उन्होंने बता रखा है, अगर इसमें पार्शियल हाइड्रोलिसिस होगा तो क्या मिलता है, P O C L three plus H C L. एक क्वेश्चन करवाया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, what happens when P C L five reacts with heavy water, N C R T का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी कर लेंगे। इसमें H three P O three और एच सी एल मिल जाएगा। ये सब क्वेश्चन हुए पड़े हैं, तो ए और बी मिल जाएंगे और ये इनके हाइड्रोलाइज प्रोडक्ट्स होंगे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है N C R T exemplar का, इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट नोट करेंगे एट्थ क्वेश्चन, ये भी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट क्वेश्चन दिया P four O six reacts with water, P four O six reacts with water, calculate P four O six react with water. ये वाटर से रिएक्ट कर रहा है, इसमें मैंने रिएक्शन बता रखी है, पी की स्टेट प्लस थ्री है, यहाँ पे प्लस थ्री स्टेट है तो H three P O three बनेगा, only product. H three P O three will be the only product form. P कितने हैं रिएक्टेंट में, पी चार है, तो इधर इसलिए मैं फोर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, फोर तो यहाँ पे हो गया हमारा ट्वेल्व ओ है, तो ट्वेल्व ओ छः ओ यहाँ यूज़ हो रहे हैं पी फोर ओ सिक्स में, तो सिक्स एच टू आ जाएगा। This is the complete balance, balance equation. तो पहली रिएक्शन लाइन इसने यही बोली है, P four O six reacts with water forming H three P O three, ये इसने दे रखी है रिएक्शन। ये calculate weight volume of point one molar N O H, calculate volume of point one molar N A O H, इसका वॉल्यूम निकालना है हमें, point one molar N O H required to neutralize the acid formed by, calculate the weight of volume of point one molar NaOH required to neutralize the acid, required to neutralize the acid formed by dissolving, formed by dissolving 1.1 gram of P4O6 in water, 1.1 gram of P4O6 in water. तो ये अब डिस्कस करना है हमें, तो ध्यान देंगे इधर P four O six in water, इसको इसका अब क्या हो जाएगा, वन पॉइंट वन ग्राम है ये, तो इसमें हमें निकालना है volume of point one molar N A O H. ये एसिड जो है ये किससे न्यूट्रलाइज होगी, एन ए ओ एच के साथ। इसका एन फैक्टर होता है टू, चाहे तो हम अगर मिली इक्विवेलेंट्स का कंसेप्ट यूज़ करें तो एक लाइन में क्वेश्चन हो सकता है ये, लेकिन अभी हमें मैं पूरा इसको मोल कंसेप्ट से करके दिखाऊंगा, तो ध्यान देंगे इधर। P four O six plus six H two O gives four H three P O three, ये है क्वेश्चन। तो ये दे रखा है हमें P four six one point one gram, one point one gram दे रखा है P four O six, clear, one point one one gram दे रखा है। तो इसके मोल्स कितने हो जाएंगे, इसका वेट निकालेंगे, thirty one into four, phosphorus का मास होता है thirty one, thirty one into four one twenty four, thirty one into four one twenty four आ जाएगा। और O six, sixteen into six ninety six, ninety six plus one twenty four, ninety six plus one twenty four, two twenty two, यहाँ से टू हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा मास इसका। तो इसके मोल्स हो गए one point one divide by two twenty, ये इसके मोल्स हो जाएंगे, क्लियर। ये इसके मोल्स आ गए, ये इसके मोल्स आ जाएंगे। इसके मोल से मैं किसके मोल निकाल लूंगा, H three P O three के। अगर इसका एक मोल है तो इसके आ रहे हैं चार मोल, तो अगर ये इतने मोल्स हैं तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसके मोल्स कितने आ गए, four into one point one divide by two twenty, four into one point one divide by two twenty. तो ये इसके मोल्स आ गए, ये इसके मोल्स आ गए यहाँ से H three P O three के। सॉल्व करना चाहे तो सॉल्व भी हो जाएगा। और H three P O three जब रिएक्ट करता है एन ए ओ एच के साथ, एन ए ओ एच से रिएक्ट करेगा तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, एन ए दो एच इसके पास एक्टिव होते हैं, दो एच एक्टिव होते हैं। स्ट्रक्चर देख लेंगे इसका, P O H, O H और double bond O, H three P O three, double bond O आ जाएगा और ऊपर क्या आएगा, एक लोन पेयर आ जाएगा। ये ना H three P O three, एक इसका एच रहेगा ऐसे। तो दो ही एच एक्टिव है, एक ही वाला एच और एक ही वाला एक्टिव, इसीलिए दो ही एन एच आएंगे इसके अंदर, दो एन एच आ गए और बाकी तो N A two H P O three बन जाएगा। इसका कोई नीड ही नहीं है क्योंकि इसके मोल से इसका अगर एक मोल है तो इसके कितने मोल हैं, दो मोल हैं, तो इसके मोल निकाल लेंगे यहाँ से। इसका एक मोल तो इसके दो मोल, तो इसके मोल कितने हैं, four into one point one divide by two twenty, ये इसके मोल्स हैं, तो इसके मोल्स कितने हो जाएंगे, इसके डबल हो जाएंगे, इसके इसके मोल्स हो जाएंगे हमारे two into four into one point one divide by two twenty. तो ये इसके मोल्स आ गए, इसके मोल्स यहाँ से निकाल लेंगे, मोल्स इसके आ गए, इसकी मोलरिटी पता है हमें कितनी है, पॉइंट वन मोलर, मोलरिटी क्या है इसकी, पॉइंट वन मोलर, तो मोलरिटी पता है, मोल्स पता है, तो वॉल्यूम निकल जाएगा। मोलरिटी पता है इसके, मैं यहाँ से कैलकुलेट कर लेता हूँ मोल्स, ये आएगा वन पॉइंट वन से वन पॉइंट वन है ये, तो टू हंड्रेड पे जाएगा ये, टू हंड्रेड पे जाएगा ये, टू हंड्रेड पे चला गया तो टू हंड्रेड यानी four into ten minus hundred पे जाएगा ये, तो फोर इंटू टेन के minus two point zero four mole, point zero four mole आ गए इसके, ये मोल आ गए इसके, और इसका मोलर मोल ये आ गए, मोलरिटी पॉइंट वन है, मोल आ गए, मोलरिटी पॉइंट वन है, निकाल लेंगे अब पॉइंट वन मोलर, फॉर्म लगाएंगे सीधा मोलरिटी का, point zero four mole by volume निकालना है हमें इंटू थाउजेंड, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, यह वॉल्यूम आ गया फोर हंड्रेड एम एल आ जाएगा सीधा सीधा वॉल्यूम फोर हंड्रेड एम एल। तो टफ क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ कैलकुलेशन करनी थी और कुछ नहीं है इसके अंदर, कैलकुलेशन थी और रिएक्शंस पता होनी चाहिए पहले से। नेक्स्ट नोट करेंगे अब आगे एक क्वेश्चन और है, ऐसी न्यूमेरिकल है एग्जाम्पलर का।
एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है? White phosphorus reacts with chlorine and the product hydrolysed in the presence of water. White phosphorus reacts with chlorine, chlorine से रिएक्ट करता है तो and the product is hydrolyzed with water. White phosphorus reacts with chlorine and the product is hydrolyzed with water. तो ये क्लोरीन से रिएक्ट कर रहा है and the product hydrolyzed in the presence of water. Calculate the mass of HCl obtained by the hydrolysis of the product formed by the reaction of 62 gram of phosphorus with chlorine in the presence of water. तो इसमें बस एक दिक्कत है कि इसने मेंशन नहीं किया है। एक से मैं बता देता हूँ आंसर, एक से मैं आंसर बताऊंगा, एक से आपको करना है, क्योंकि इसने मेंशन नहीं किया कि white phosphorus react with chlorine, तो इसने बोल दिया, लेकिन ये नहीं बोला कि लिमिटेड अमाउंट में कि एक्सेस में है। तो मैं अगर लिमिटेड अमाउंट में लूँ तो पी सी एल थ्री बन जाएगा, पी सी एल थ्री बनाना है तो three by two C L two, हालांकि बुक में पी फोर से कर रखा है, वो एक ही बात आएगी। White phosphorus reacts with chlorine and the product is hydrolyse in the presence of water. Product जो है बना है उसको हाइड्रोलाइज किया in presence of water, P C L three plus H two, क्या मिल जाएगा इससे? H three P O three plus H C L, H three P O three plus H C L, ये मिल जाएगा। थ्री एच टू आएगा, एक ये बन जाएगा, थ्री एच सी एल बन जाएगा। ये रिएक्शन बता दिया, अंदर product is hydrolyse with water, ये लिख दिया पूरा इसने। Mass of H C L obtained by the hydrolysis of product निकालना है हमें, this is to be calculated, mass, इसका मास निकालना है। क्वेश्चन समझना चाहिए, क्वेश्चन बुक से आपको मिल जाएंगे, यहाँ पे मैं आपको सॉल्यूशन बता रहा हूँ किस तरह से करने हैं क्वेश्चन से। इसका मास निकालना है, इसका हमें मास निकालना है एच सी एल का। Calculate the mass of H C L formed by the hydrolysis of the product formed, uh, formed by the reaction of 62 gram of white phosphorus लिया हमने, 62 ग्राम वाइट फास्फोरस लिया तो मोल से निकाल लेंगे, इसके मोल से हम इसके मोल निकालेंगे, फिर इसके मोल से हम इसके मोल निकाल लेंगे। मोल से मास निकालना तो बहुत ईजी होता है। तो अब इसके मोल कितने हैं, ध्यान, ध्यान देना, इसके मोल देखें 62 ग्राम, 62 ग्राम इसके मोल्स हैं, तो 62 बाई 31 कर देंगे, 62 बाई 31, तो ये कितने, दो मोल आ गए, दो मोल ये आ गए, दो मोल ये आ गए, तो इसके, इसका एक मोल अभी एक मोल दे रहा है, तो दो मोल कितना देगा, दो मोल दे देगा ये, इसके दो मोल बन जाएंगे। अब इसके तो दो मोल हैं तो इसके कितने मोल बन जाएंगे, इसके बन जाएंगे एक से कितने बन रहे हैं इसके मोल, तीन बन रहे हैं, तो दो से कितने बन जाएंगे, छः मोल बन जाएंगे। तो आ गया आंसर, सिक्स मोल आंसर है, सिक्स मोल है, सो, तो therefore six mole, six mole is equal to six into thirty six point five, यानी सेवेंटी थ्री इंटू थ्री, दो सौ उन्नीस ग्राम आ जाएगा यहाँ से आंसर, टू हंड्रेड नाइनटीन ग्राम्स। तो ये क्वेश्चन, ये था क्वेश्चन और इसका आंसर सिंपल कैलकुलेशन थी बिल्कुल। तो रिएक्शन पता होनी चाहिए, इनऑर्गेनिक रिएक्शन बताऊंगी तो ये आराम से हो जाएगा क्वेश्चन। नेक्स्ट नोट करेंगे नाइन्थ क्वेश्चन।
ये मैं सिर्फ यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ, बाकी क्वेश्चन सब हो जाएँगे आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। नाइन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, ये कह रहा है कि P C L five react कर रहा है फाइनली डिवाइडेड सिल्वर के साथ, P C L five with silver, ये भी रिएक्शन पढ़ाई हुई है मैंने। P C L five reacts with finely divided silver, uh, with finely divided silver and on heat, uh, uh, P C L five reacts with finely divided silver on heating, on heating, heat कर रहे हैं, हीट, तो क्या होगा इसमें, हमको पता है कि पी सी एल फाइव क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये क्या है, एक powerful oxidising agent, oxidising agent होता है। क्यों? क्योंकि पी की स्टेट यहाँ पे प्लस फाइव है, पी की स्टेट प्लस फाइव है तो इसलिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का ही काम कर सकता है, इसलिए स्टेट्स की कम होगी। और P C L five generally किसमें कन्वर्ट होता है, पी सी एल थ्री के अंदर ही। ये किसमें कन्वर्ट होता है, पी सी एल थ्री में। तो ये पी सी एल थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा और इसको ये एज सिल्वर को ऑक्सीडाइज कर देगा किसमें, ए जी सी एल के अंदर, सिल्वर को ऑक्सीडाइज कर देगा ए जी सी एल में। अ, क्या बोला क्वेश्चन में, P C L five reacts with finely divided silver on heating and a white silver salt is obtained. ये वाइट सिल्वर सॉल्ट है, वाइट पीपीटी होता है ये, and a white PPT is obtained. Clear, white PPT is obtained which, which which dissolves on excess aqueous ammonia. ये मैंने रिएक्शन कराई हुई है, A G C L plus aqueous ammonia क्या बन जाता है, इसमें कैसे डिजोल्व करता है ये A G C L aqueous ammonia में कैसे डिजोल्व करेगा, ए जी पे प्लस वन चार्ज है इसलिए दो अमोनिया इसके साथ अटैच हो जाएँगे, A G N H three whole twice C L, ये सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स। ये मैंने रिएक्शन कराई हुई है, साथ में क्यूप्रिक क्लोराइड की रिएक्शन भी कराई थी। अगर सी यू सी एल टू होता है अमोनिया डाल देते इसके अंदर तो C U N H three whole four बन जाता अगर ये पूछते तो, और साथ में सी एल टू। तो ये भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी, ये रिएक्शन, ये क्वेश्चन बोला था N C E R T, N C E R T exemplar का, क्लियर, N C E R T exemplar का क्वेश्चन है ये, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। नेक्स्ट नोट कर लेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है N C E R T exemplar का, ध्यान सुनेंगे। रोड मैप है, on heating lead second nitrate with a brown gas gives a brown gas A. On heating lead second nitrate brown gas A is found. अब यहाँ पे पहला, पहला स्टेप क्या है, लेड नाइट्रेट को जब हम हीट कर रहे हैं, टेंथ क्वेश्चन है ये, लेड नाइट्रेट को जब हम हीट कर रहे हैं तो क्या रिएक्शन होगी, मैंने ये बताया हुआ है। हैवी मेटल्स के नाइट्रेट्स को हीट करते हैं तो हमेशा क्या मिलता है, मैक्सिमम केसेस में क्या मिलता है, N O two gas, P B O solid मिलेगा, येलो सॉलिड होता है, लिथार्ज भी कहते हैं इसको, येलो सॉलिड कॉल्ड एज लिथार्ज, साथ में टू एन ओ टू मिलेगा plus O two gas, plus O two gas, ये मिलता है, ये रिएक्शन होती है इसकी। तो ये ध्यान रखना sir, P B O plus N O two, two N O two plus O two gas, O two gas दो और चार, चार एक पाँच, पाँच है तो आधा हाफ ओ टू आ जाएगी, हाँ हाफ़ ओ टू गैस आ जाएगी। तो ये रिएक्शन दे रखी है। फिर the gas A on cooling changes to colourless solid B gas A जो है, ये कलरलेस सॉलिड बी में कन्वर्ट हो रही है। वो तो होगा ही क्योंकि ऑड इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है। ये ब्राउन गैस होती है। ब्राउन गैस है ये। Clear this is brown gas और इसको अगर हम कूल करेंगे गैस क्या बोला? Gas A on cooling colour changes to a colourless solid B cool करने पर। NO2 जो है, इसको कूल किया अगर कूल कर दिया इसको मैंने अगर तो ये N2O4 में कलरलेस सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगी। ये पता है हमें। This will be converted to colourless solid B ये हो गया खत्म। और solid B on heating solid B on heating with NO changes to a blue solid C कह रहा है सॉलिड बी जो है इसको अगर हम on heating with NO heating with NO on heating with NO changes to a blue solid C changes to blue solid C अब यहाँ पे जो एनसीईआरटी ने जो बोली है लाइन ये ट्रू नहीं है, ये लाइन रॉन्ग होगी क्योंकि हीटिंग नहीं करेंगे। ये मैंने बताया ना N two O four is equal to N O two ये भी ऑड इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है और ये भी ऑड इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है। इसने गलत लाइन बोल दी है यहाँ पे। क्या बोलेंगे? कूलिंग कूलिंग मैंने रिएक्शन लिखवाई हुई है और टेम्परेचर बताया हुआ इसका। NO plus N O two less than two fifty three kelvin अगर ध्यान हो तो। तो 250 केल्विन कह सकते हैं। ये कूलिंग होगा हीटिंग होगा? कूलिंग होगा। तो यहाँ एक लाइन बोल, गलत बोल दी है इसने। गैस जो है बनी है NO2 this on cooling with NO form से ब्लू सॉलिड तो क्या बनता है इससे? N2O3 ये ब्लू सॉलिड या ब्लू लिक्विड भी बोलते हैं इसको। ये ब्लू सॉलिड बन जाएगा। Clear this will be blue solid form बोला फिर identify identify A A B and C ये रिएक्शन मैंने बता दी सारी इसकी, ये रिएक्शन सारी इसकी, और इसमें ए बी सी हम आइडेंटिफाई।